थ्रेशिंग से बचकर जो धान भूसे के साथ आगे निकलता है, उसे भूसे से अलग करने के लिए sieve का उपयोग होता है। यदि धान भूसे के साथ साथ बाहर निकल रहा हो तो sieve की adjustment करना ज़रूरी है। पीछे वाली sieve ज़रूरत अनुसार ओपन कर दें, ताकि धान पीछे वाले sieve से नीचे गिर जाए और फिर से रीथ्रेशिंग प्रोसेस को जाए। Adjustment के लिए sieve पे दिए लॉक नट को लूज करें और पीछे दिए बोल्ट को कस दें। पीछे दिए बोल्ट को tight करने से sieve ओपन हो जाएगी। धान के आकार अनुसार sieve की adjustment करें।